मार्केट विजाड सेक्षन चौदा मार्केट किसी ट्रेडिंग लिमिट के बीच में है तो उस लिमिट के भीतर अपना स्टोप लगाने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि आपको बाहर निकाले जाने की संभावना है मैं हमेशा अपना स्टोप किसी टेक्निकल बरियर से परे रखता हूँ क्या आपको यह प्रोब्लम नहीं आती कि बहुत से दूसरे लोग एक ही स्टोप पोइंट का उप्योग कर रहे होंगे और मार्केट उस स्टोप लेवल की और आकर्शित हो सकता है मैं इसके बारे में कभी नहीं सोचता क्योंकि टेक्निकल बरियर के बारे में बात यह है कि यदि आप सही है तो मार्केट को वहान नहीं जाना चाहिए मैं उस पोइंट से बचने की कोशिश करता हूँ जिसे फ्लोर टेडर आसानी से प्राप्त कर सकते हैं कभी-कभी मैं अपना स्टोप किसी सपस्ट पोइंट पर रख सकता हूँ अगर मुझे लगता है कि वह बहुत दूर है या आसानी से पहुंचना बहुत मुश्किल है एक एक्चुल एग्यामपल के लिए हाल ही में शुक्रवार की दोपहर को बोंड्स ने एक extended trading range के बाहर high velocity breakdown देखा जहां तक मैं बता सकता हूँ प्राइस में यह बदलाव पूरी तरह से आश्चिरे चकित करने वाला था मुझे इस आधार पर बोंड्स सेलिंग में बहुत सहस्ता मैसोस होई कि यदि मैं trading के बारे में सही था तो market को पिछले overhead consolidation की एक निश्चित amount के माध्यम से इसे वापस नहीं करना चाहिए वह मेरा stop था मैं उस position में आसानी से सो गया क्योंकि मुझे पता था कि अगर ऐसा हुआ तो मैं trading से बाहर हो जाऊंगा stop के बारे में बात करते हुए मेरा मानना है कि जिस size में आप trading करते हैं उसके कारण आपके stop हमेशा mental stop होते हैं या क्या यह जरूरी नहीं कि सच हो आईए इसे इस तरह से कहीं मैंने अपनी life इस तरह से organize की है ताकि रुकाउटों का ध्यान रखा जा सके वे कभी floor पर नहीं होते लेकिन वे mental भी नहीं होते आखिरकार आपको क्या बताता है कि आप किसी प्रमुक position ट्रेड में गलत हैं आपका stop point आपके प्रारंबिक नुकसान को limit कर देगा लेकिन यदि आप अभी भी trading के underlying fundamental analysis में विश्वास करते हैं तो मुझे लगता है कि आप इसे फिर से आजमाएंगे यदि आप market की सामने direction के बारे में गलत है तो क्या आपको सिलसलेवार नुकसान नहीं उठाना पड़ेगा आप किस point पर trading विचार को त्याग देते हैं सबसे पहले पैसे का loss ही मुझे धीमा कर देता है इसलिए मैं अपनी position कम कर देता हूँ दूसरे आपके दुआरा बताई गई position में टेकनिकल पिक्चर में बदलाओ मुझे दूसरे विचार देगा पोर एक्जम्पल यदि मैं डॉलर पर रिशेशन का रुख रखता हूँ और एक प्रमुक intermediate high पार कर चुका हूँ तो मुझे अपने approach का re-evaluate करना होगा पहले आपने उलेक किया था कि आपने अपना खुद का trade following system develop किया है ताकि यह पता चल सके कि एसे system के तहत manage बड़ी मात्रा में money के market में आने की उमीद की जा सकती है क्या आप अपनी द्वारा manage money के किसी भी हिस्से का trading करने के लिए अपने स्व्यम के trend following system का उप्योग करते हैं हाँ लगवग 5% क्या यह आपके confidence का level है मुझे लगता है कि यह negative 5% नहीं है इसलिए यह और भी बुरा हो सकता है कुल मिलाकर मेरे systems पैसा कमाते हैं लेकिन उन में volatility की विसेश्थाएं और risk control से सम्मनित problem से हैं जो मुझे पसंद नहीं है लेकिन चुकि वे मेरी other trading से diversification की offer करते हैं इसलिए मैं उन्हें कुछ हद तक उप्योग करता हूँ क्या आपको लगता है कि कभी ऐसा system develop करना संभव है जो एक अच्छे trader के समान ही काम कर सके मुझे लगता है कि इसकी संभावना नहीं है क्योंकि ऐसे system की सीखने की विसेश्थाओं को बहुत अधिक develop करना होगा computer सीखने में तभी अच्छे होते हैं जब information और प्रेजिडेंट के स्पस्ट हिरार्कीज होते हैं For example, medical diagnostic के लिए expert system बहुत अच्छे है क्योंकि rule बहुत स्पस्ट है trading के लिए expert system डेवलप करने में problem यह है कि trading और investment game के rule बदलते रहते हैं मैंने expert system developers के साथ काम करने में कुछ time बिथाया है क्योंकि trading नेर्णों में कई प्रकार के ज्यान शामिल होते हैं और information को interpret करने के rule बदलते रहते हैं क्या यह fact कि आप अपने शुरुवाती वर्षों के तुलना में बहुत अधिक size में trading कर रहे हैं इसे और अधिक कठिन बना देता है मेरे trading के optimum size के लिए sufficient liquidity वाले बहुत कम market है आप वर्थमान में कितने पैसे का management कर रहे हैं 650 million dollar से अधिक का मेरा मानना है कि इसमें से आधे से अधिक capital appreciation के कारण है हाँ, पिछले वर्ष का profit लगबग 300 million dollar था ऐसे कौन से market है जिनमे unsufficient liquidity के कारण trading करने में आपको वास्तों में परिशानी होती है एसे market का एक example जो मुझे बहुत पसंद है लेकिन जिसमें liquidity अकसर खराब होती है copper है copper के मामले में मैं हाथी हूँ problem बनने से पहले copper जैसे market में किस प्रकार का size आराम से ले जाया जा सकता है मैं कहूंगा एक दिन में आप आराम से 500 से 800 contract मूँव कर सकते हैं SUV दा जनक रूप से उससे कुछ अदिक लेकिन copper की डेली volume वर्तमान में केवल 7000 से 10000 कॉंट्रेक्ट है और इसमें से अधिकास local trading या spread है इसके against T-bonds market में आप बिना किसी problem के 5000 कॉंट्रेक्ट मूव कर सकते हैं आप interbank currency market में बहुत बड़े size में भी मूव हो सकते हैं क्या आप coffee जैसे market में trading कर सकते हैं जिसमें गहरी liquidity नहीं है लेकिन कभी-कभी भारी रुजहान डेवलप हो सकता है हाँ, मैंने पिछले साल coffee का trade किया और इसमें कुछ million dollar कमाई अब अगर मैं 600 million dollar का management कर रहा हूँ और मैं coffee trade पर 2 million dollar का profit कमाता हूँ, तो यह वास्तों में उतना माइने नहीं रखता है वास्तों में यह counter productive भी हो सकता है क्योंकि मैं coffee पर ध्यान केंदरित करने में जो time और उर्जा खर्च करता हूँ, उससे currency market पर मेरा ध्यान कम हो जाता है जहां मैं काफी अधिक भारी trading करता हूँ, एसा प्रतीत होगा कि आप size के उस level पर पहुँच गई हैं जो आपके trading philosophy में barrier डालता है चुकि आपके पास substantial personal fund है क्या आपने कभी केवल अपने पैसों का trading करने और money management में सभी संबंदित सिर्दत से बचने का विचार किया है हाँ, लेकिन एसे कई कारण है, जिनकी वज़े से मैं एसा नहीं करता, यदि पि मैं अपने swim के money का एक बड़ा हिस्सा अपने fund में invest करता हूँ मेरे fund का वह हिस्सा जो managed money है एक call को represent करता है यह है एक option के अनुरूप जिसमें price size की position में unlimited profit की संभावना होती है लेकिन decline की position में risk इसकी लागत तक limit होता है मैं इसे flippant नहीं कहता क्योंकि मेरे investors के बीच मेरी reputation बहुत है जो मेरे लिए important है लेकिन एक call symmetrical जीत या हार की position से कहीं बहतर position है क्या आपके द्वारा manage की जा सकने वाली amount की कोई practical limit है अधिकांस commodity futures market में निश्चित रूप से ऐसा होता है हालांकि currency interest rate और crude oil जैसी कुछ commodities में limits है लेकिन वे बहुत अधिक है मैं आपने द्वारा manage की जा रहे fund के size में future में होने वाली growth को बहुत सावधानी से manage करने की plan बना रहा हूँ जब आप ऐसे markets में order देते हैं जो सबसे अधिक liquid नहीं है दूसरे शब्दों में T, Bonds या प्रमुक currencies नहीं तो क्या आप पाते हैं कि आपके order वास्तों में market को आगे बढ़ा रहे हैं वे कर सकते हैं लेकिन मैं कभी market पर धोंस नहीं जमाता उस बारे में बात करते हुए अक्सर बहुत बड़े traders के बारे में कहानिया सुनी जाती है जो market को ऊपर या नीचे दखेलने की कोशिश करते हैं क्या यह वास्तों में काम करता है? मुझे ऐसा नहीं लगता यह short term के लिए किया जा सकता है लेकिन अंततय यह serious mistakes को जनम देगा इसका result आम तोर पर arrogance और underlying market structure के साथ fundamental और technical रूप से संपरक कान उक्षान होता है जिन ट्रेडर्स को मैं जानता हूँ जिनोंने अपनी क्षमता के बारे में बहुत अधिक सोचा और market पर pressure बनाने की कोशिश की उन्होंने अंततय और trading की गलती की और डूब गए किसी का नाम बताई भी न क्या आप एक example दे सकते हैं crude oil के market पर कबजा करने की कोशिश के बाद एक British trading organization के serious trouble में फंसने का एक ताजा example है पहले तो वे successful हुए लेकिन फिर उन्होंने control खो दिया और crude oil की prices 4 डॉलर तक गिर गई end result क्या था उन्हें लगबग 40 million डॉलर का नुकसान हुआ और organization संकट में आ गया आप संभवते दुनिया के किसी भी other futures trader के तुलना में अधिक money का management कर रहे हैं जब आप हार के दोर में पूशते हैं तो आप emotional strain को कैसे संभालते हैं तो अभी आपने इस book के section को सुना अगर आपको मेरा यह प्रयास पसंद आया हो तो इस channel को सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने कम से कम चार दोस्तों के साथ social media पर share अवश्य करें धन्यवाद hindi audiobook.com आपका दिन शुब हो